मुकेश अमबानी के बेटे के घर पे एक बेटा का जन्मा हुआ On the other hand, उसके वाच्च्मेन के घर पे भी एक बेटे का जन्मा हुआ मुकेश अमबानी के बेटे के पास बायर इसने सब कुछ करोडों का मालिक है वो, राइट? बेबी टब, बेबी कोट, स्ट्रोलर, सब कुछ है उसके पास Everything सोने की खिलों इसे भी वो खेल सकता है, राइट? अपन ये मानते हैं कि मुकेश अमबानी का बेटा एकदम सुखी, राइट? No doubt, सब सहमत है ना, वो बहुत सुखी है And watchman का बेटा, जिसके पास तूटी-फूटी जोपड़ी कुछ खेलने के लिए है, तो वो सिफ प्लास्टिक के खिलों है वो कितना सुखी है, अपन ये ही मानते हैं, वो दुखी ही है, अपन ये ही मानते हैं, खुछ खाने ही पीने का भी नहीं, वो दुखी है अपन क्या मानते हैं, मुकेश रंबानी का बेटा, जिसके पास सब कुछ है, वो सुखी And watchman का बेटा, जिसके पास प्लास्टिक के खिलों है, वो कितना सुखी रह पाएगा, राइट? But God से दिखा जाए, मुकेश रंबानी का बेटा, जितना खुश उस प्लास्टिक के खिलों है, वो तना ही शुखी Watchman का बेटा उस प्लास्टिक के खिलों है, कुछ डिफरेंट सा उन दोनों में, कभी उस बेटे को सोने के खिलों है चाहिएट है, he was happy with what he had, obvious, right? उसको कभी सोने के खिलों है नहीं चाहिएट है, देव है, equally fit and fine, equally तो doubt नहीं आता है, अगर प्लास्टिक के खिलों खिलों हो, और सोने के खिलों नहीं कर सकते हैं, तो फिर क्यों डिफरेंट सााया, वजब अपन क्यों उसमें सामगरे, एक मुसरे में, क्यों सुख का लेबल लगया हो, उसमें क्यों क्यों नहीं लगया अपने क्या मानते हैं बोलो सुक शंपत्ति सामकरी में है In short, अगर आपके पास संपत्ति सामकरी हो, तो आप शुकी हो तो वोच्मेंड का बीटा सुखी कैसे? दिल पक्की की जाय है सुक वस्तों में नहीं सुक आपके विच्छारों में जब हमारे पास कुछ भी नहीं तो हम सुखी कैसे आपने माना सुख समपत्ती सामगरी सत्ता में है ओके, फाइन, मैं एक सेकेंड किल मानती हूँ, बट हमारे पास कुछ नहीं, तो हम सुखी कैसे, या तो फिर संपती सामगरी हमारे पास नहीं है, तो या तो शुक देने के स्वभाव संपती सामगरी में नहीं है, या तो फिर उसके बिना हमारा स्वभाव सुखी नहीं होना क्या है अभियाब बताइए वस्तु हमें कभी पूर्ण नहीं कर सकती है फाइनल क्या जा है सबका मुह हिल तो रहे हैं तो फिर भी इन्हीं वस्तु को इकटा करना है अज हम पूरी दिन राज क्यों दोड़ते हैं अपने कल को बसाने के लिए राइट बड़ किसी ने कल देखा है कल आएगा ये भी फाइनल है तो क्यों दोड़ रहे हो अरे सहादू भगवन का तो अलगी मज़ा है उनकी सुखी रहने का क्या राजे बताऊं जानना चाहते हैं आपको इतने सुखी क्यों है अरे खाली पात्रे होते हैं उनके पस नो एफटी, नो बैंक बैलेंस कल क्या खाऊंगा उसका भी कोई पता नहीं अरे उनको comforts नहीं, necessities की भी कोई tension नहीं, खाने पीने मिलेगा वो भी कोई tension नहीं बस बारा बजे निकल पड़े, कुछ मिला तो ले लेंगे, वरना फिर भी हम आनंद में हैं कैसा ना, कैसी घटना अप्रभाविक्ता, कैसा situation proof उनके पास है कोई भी situation बुने दुखी नहीं कर सकती है सोचो, अगर ऐसा जीवन अपना भी हो जाए, तो अपन कितने सुखी रह सकते हैं न जब कोई भी घटना, कोई भी बस्तू, आपको सुखी दुखी नहीं करे ऐसा जीवन अगर आप चीज सकते हो, तो फिर क्यों पड़े हो उस बस्तू को इकटे करने में साइब जी अपने घर पे आते हैं, समझों उनका खप पूरा हो गया, अभी मुनको ओल नहीं चीए क्या सुन्दर शब्द बोलते हैं वो, वर्तमान जोग, अब नहीं चीए, खप नहीं हैं हमको बस आज का ले लिया, कल का कल देखेंगे, क्या प्रभू ने अद्बुट भेट दिये मने आज तो जीओ, आज तो मस्त रहो, कल का भगवान कल देखेंगे, आज क्यों अपना अज सब इसी में फशे हुए है, फ्यूचर की टेंशन, पास की पीड़ा हमें सताती जा रही है, ऐसा नहीं है आज प्रेसेंट में कौन जी रहा है मुझे ये तो बताइए, प्रेसेंट के लिए कौन वर्क कर रहा है आज ऐसा नहीं है, कि अपन फ्यूचर को बसाने में ही रह रहे है, पर क्या पता, क्या गैरंटी है आपको, कि मैं फ्यूचर में इतने ट्रेंट तक रहूँगा, मेरे पास ये सब, मैं ये सब भोगूँगा क्या गैरंटी है ऐसी, बताइए अगर है ना, पान्सो करोड का मालिक, पान्सो करोड का मालिक, रोड पे भीक मांगे ना, कहिए तो सही, आप लोग मैंसे कौन कौन नहीं बोलेगा, उश्यूचर ट्यार ये भीक मांग रहा है, उश्यूचर पस इतने पैसे, ऐसा बोलने वाला कौन नहीं, ब्रेकिंग नही पर यह नहीं छड़ेगा, आएगा के नहीं आएगा, है नाशा, तो रगु को भी बहुत खटकता है, जब अनन्त सुको का मालिक, अनन्त सुक, अनन्त संपती, अनन्त लक्ष्मी अपने आत्मा में पड़ी हुई है, जब अपन उसको ही उसने, उसको परवा किये बिना, इन प लोग, अरे उसमें सुक देने की शक्ती नहीं है, छोटे बच्चे को नेट्फ्लिक्स लेके बैटाओ, और आपको लेके बैटाओ, कौन सुकी है, इसको समझ आ रहा है, आपको ही समझ आ रहा है, तो नेट्फ्लिक्स में ताकत है देने की खुशी के आपके सोच में, तो क् आप ऐसे सोचिए एक मात्र पूर्ण संतोष अपने आप से ही मन लगा दीजिए क्यों ऐसा नहीं कर सकते आप आज फुल फिल विट वाट आई है ऐसा क्यों नहीं है अरे सुकी चाबी यही है और आप उससे खुश हो ना तो बस एक बार ऐसा सोच के रिखिए आज जो मेरे पास है वो काफी है फिर एक कप का कॉफी आपको क्या सुकी देख कर पाएगा एक कप की कॉफी भी जरूरत नहीं है आपको आप मात्र संतोष महीं रहोगे ऐसा नहीं बनना है हमको बस गुर्मा ने सिखाया है लख्षिता अनन्द भव रखडे अपन बस एक एक बार प्रभू को अपना जीवन सौप दियाना बस बाकी सब कुछ दादा कर देंगे अरे अपन को कुछ करना ही नहीं है सब कुछ वो करने वाला है सोचति हो दिःक्शा कभी मांगी नहीं उसने आप दिख्षा दिला दी तो फिर मोख्ष की क्या है वो हमेश्थ पक्का दिलाएगा दिलाएगा और दिलाएगा ही किलक नी लागी छे, वक नी जागी छे, तारा मिलननी प्रभू